खाबर सीवान जीले के दरौंदा थना शेत्र के बाल बंगरा से है जहां बाल बंगरा में एक नौवी वहिता की गला दबा कर हत्या कर दी गई है बताते चले कि नौवी वहिता की साधी साथ माह पहले बाल बंगरा में 10 दिसंबर 2020 को हुई थी उसके बाद दहज के लिए हमेशा स्वसुराल वाले जगडा करते थे इसी को लेकर आज उसकी गला दबाकर हत्या कर दी गई जैसे कि सूशना परिवार वालों को मिली परिवार वालों ने सूशना थाने को दिया पुलिस मौके पर पहुँच कर कानूनी करवाई करने में जुट गई है मिरतक के भाई ने बताया कि गला दबाकर मेरी भहन की हत्या की गई है परिजोनों ने बताये कि जब वो घटनास तल पर पहुँचे तो उन्होंने देखा कि रीत्यू कुमारी की गला पूरी तरीके से फूला हुआ है कमरे में उसका स्व पढ़ा हुआ है मितक के भाई कमलेस जादो पिता लक्षमन जादो ग्रामते उथा थाना माराज गंच के रहने वाले हैं उनके ब्यान पर थाने में फायार भी दर्ज हो रहा है दो अक्टूबर 2017 को गांधी जैन्ती के असर पर पटना में बापू सभागार से मुक्रमंती तिसकुमार ने एलान किया था कि दहेज प्रथा के खिलाप अभियान चलाये जाएगा इसके बाद 27 अठारों को बाल विवा और दहेज प्रथा के खिलाप सूबे में मानो सिंखला भी बनाई गई थी लेकिन इसका असर केवल कागजू और दिवारों पर ही देखने को मिल रहा है कई जगा फ्लैक्स होडिंग और दिवार लेखन के जर्ये या बताया गिया दहे पर दिश के लिए हत्या के मामले थम नहीं रहे हैं तो यह जो है कि क्या घटना हुआ है आपके वहां के साथ मेरे बान का अगला दापकरों मडर किया गया है कहा पे बाल बंग्रा गाउं में अबसे घरवे साधी गवा है पेपल बंग्रा में जी हां कब साधी हुआ है दस सब्सक्राइब करें लोग पता है सरे यहां पर दहेश का कुछ मामला सामने है यह लोग पांच लाख रुब्बे का और भी डिमांड कर रहे तो और गाड़ी का अच्छा उसी के बज में लोग जी हां और कई बास धमका भी चुके थे कि अगर नहीं दिया जाएगा तो लाल बाबु यादव बुलेट यादव उसके साथ आपके मतलब जिनके साधी हो थो उनका नाम बुलेट यादव है जिन साधी की है लड़की किन की है पापा क्या नहीं हम आपका है मेरे पापा के नाम लक्षमन यादव है लड़की क्या नाम रितु कुमारी उनका लड़ अब बीए, बीकॉम, बीएसी और में, एमकॉम करें विश्वकी सबसे बड़ी उनिवरस्टी इग्नू से, सॉल्ड असाइन्मेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें, संपर्क करें महाकाल कप्यूटर्स, डियेवी कॉलेज गेट के सामने सिवान.